हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे। Welcome to my new blog. तो दोस्तों, मैं आज बहुत टाइम बाद ब्लॉगिंग कर रही हूँ, क्योंकि टाइम ही नहीं लगता है। कई बार तो काम में ऐसे उलझे रहो, घर के काम ख़त्म नहीं होते। तो अब तो थोड़ा सी ठंड ख़त्म हो गई है और गर्मी होने लग गई है, तो स्वेटर के देखते मैं हाफ स्वेटर जैकेट पहन के ठंडा होता। और मैं जा रही हूँ अभी बच्चों को लेने, बच्चों के बोर्ड के एग्ज़ाम हो गए हैं शुरू, तो मैं जा रही हूँ बच्चों को लेने। बच्चों बोले तो छोटी वाली बेटी उसका है आज हिंदी का पेपर और आज इसे उसका पेपर स्टार्ट हुआ है, तो उसका सेंटर पड़ा हुआ है जनकपुरी में केंद्रीय विद्यालय में। तो मैं जाती हूँ उनको लेने, वो दो तीन बच्चे साथ ही हैं तो मैं उनको लेने जा रही हूँ। तो चलते हैं फटाफट से लेके आते हैं और दिखाते हैं आपको जनकपुरी का केंद्रीय विद्यालय। तो
सो दोस्तों, मैं पहुँच चुकी हूँ गांधी मार्केट। तो मैं गांधी मार्केट के रास्ते जा रही हूँ और बाहर है बस स्टैंड काली माता के मंदिर में, तो वहाँ से जाती है बस, या फिर मैं रिक्शे से जाऊँगी। तो अभी मैं रास्ते में हूँ, गांधी मार्केट मैंने क्रॉस कर लिया है। तो देखती हूँ कितना टाइम लगता है जाने में। तो ये पहुँच चुकी हूँ मैं बाहर मेन रोड पे। तो इससे थोड़ा सी आगे है बस स्टैंड काली माता के मंदिर में। तो देखते हैं कितना टाइम लगता है, कितने टाइम में बस आती है। तो काफ़ी इंतज़ार करने के बाद जब मुझे कोई भी बस नहीं मिली है, काफ़ी लेट हो चुकी थी, मैंने काफ़ी देर तक इंतज़ार करा तो बस नहीं मिली। तो मैं फिर आ गई हूँ रिक्शे से। और ये देख सकते हैं ये मैं पहुँच गई हूँ स्कूल में। ये रहा स्कूल जनकपुरी में। तो उसके बाद हम आ गए हैं घर, पहुँच गए हैं। और मैंने उस बीच कोई वीडियो नहीं बनाई है उसके बाद, तो काफ़ी भीड़ हो चुकी थी वहाँ पे। तो हम पहुँच गए हैं, ये तीनों के तीनों आ गए हैं घर, इनको लेके आ गई हूँ मैं घर। और ये ऐसे मस्ती करते हुए आ रहे हैं बच्चे। तो आप बने रहना वीडियो में। सो दोस्तों, ये है शाम का टाइम और फिर से जा रखे हैं हम गांधी मार्केट। तो हमारा कुछ काम था गांधी मार्केट और यहाँ से जाएंगे हम राम चौक की तरफ, क्योंकि हमारा पहले काम राम गांधी मार्केट में है। और हम यहाँ से जाएंगे बस में बैठ के सीधे मंगलापुरी। तो आजकल तो बस का मज़ा ही लेडीज़ों के लिए फ्री है, तो कहीं भी चले जाते हैं फ्री। वैसे तो हम जाते नहीं हैं बस में, बहुत कम जाते हैं। जब तक बस फ्री है तो लोग देख सकते हैं, लेडीज़ों की काफ़ी भीड़ लगी रहती है। और हमने यहाँ गांधी मार्केट से कुछ काम था तो हम बस से जा रहे हैं मंगलापुरी। और हमें इतनी अच्छी बस मिली है एसी वाली और खाली खाली भी थी। तो ये हम पहुँच चुके हैं राम चौक और यहाँ पे पूजा हो रही थी। ये देख सकते हैं भगवान जी की कितनी प्यारी मूर्तियाँ हैं। और आजकल तो मार्केटों में स्वेटरों की भी काफ़ी सेल लगी हुई हैं, तो इसलिए हम देख रहे थे एक दो कुछ स्वेटरें। और जब तक हमारा काम था यहाँ तो हम काम निपटा के आ गए हैं, तब तक यहाँ पे पूजा भी डन हो चुकी है, तो मंदिर को कर रहे थे बंद। और इसके बाद हमारा काम ख़त्म होने के बाद हम आ चुके हैं वहाँ से घर, राम चौक से घर। और यहाँ से हम अब साग सब्जी लेते हुए जाएंगे। तो ये देख सकते हैं गलियों में आ रहे हैं हम सादनगर, मतलब सादनगर में पड़ता है राम चौक। तो यहाँ काफ़ी बड़ी मार्केट लगी रहती है और आपको हर चीज़ यहाँ मिल जाती है। तो हम ज़्यादातर यहीं आते हैं सामान ख़रीदने, कुछ भी ख़रीदने।
सो दोस्तों, ये थी आज की छोटी सी वीडियो। तो आपको कैसे लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना और लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं आपको एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। बाय।